इस वीडियो में हम देखेंगे मैट्रिक्स, बेसिकली मैट्रिक्स होता क्या है, इसका कंसेप्ट किसने दिया था, इसकी तारीफ़ क्या है और ये किन हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल icon क्लिक कर दें ताकि आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। तो मैट्रिक्स का जो कंसेप्ट है वो सबसे पहले ब्रिटिश मैथमेटिशियन आर्थर केले ने दिया था। तो अब हम आते हैं मैट्रिक्स की तारीफ़ की तरफ। Matrix basically a rectangular arrangement of real numbers, expressions और symbols and enclose by bracket, यानी कि रियल नंबर, एक्सप्रेशन या सिंबल को मुस्ततील शक्ल में लिखना और ब्रैकेट से क्लोज कर देना, ये एक मैट्रिक्स होगा। यानी कि अगर हम इसकी डेफिनेशन करने जाएं तो वो कुछ इस तरह होगी, a rectangular arrangement of expression, symbols और real number and enclose by brackets. इसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। इसको भी हम सेटों की तरह कोई नाम दे सकते हैं, यानी मैट्रिक्स एम। इसमें होता क्या है, इसमें हम कोई भी रियल नंबर या कोई भी सिंबल या कोई भी एक्सप्रेशन लेते हैं, उसके रेक्ट-, उसको रेक्टेंगल की शक्ल में लिखते हैं और उसको ब्रैकेट से जो है वो हम क्लोज कर देते हैं। सेट में हम उसके एली-, उसके अंदर जो हम चीज़ें मौजूद होती थी उनको हम एलिमेंट कहते थे। इसी तरह मैट्रिक्स के अंदर जो चीज़ें मौजूद होंगी उसको हम एंट्री कहेंगे, यानी कि मैट्रिक्स जिन चीज़ों से मिलकर बनता है हम उन्हें एंट्रीज़ कहते हैं। मैट्रिक्स के दो बुनियादी हिस्से होते हैं, एक होता है रो और एक होता है कॉलम। रो बेसिकली क्या होता है, रो मैट्रिक्स की हॉरिजॉन्टल एंट्रीज़ होती हैं जो कि रो बनाती हैं, और जो वर्टिकल एंट्रीज़ होती हैं वो कॉलम बनाती हैं। अब ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स बेसिकली हमें यह बताता है कि एक मैट्रिक्स कितनी रोज़ और कितने कॉलम पर मुश्तमिल है। यानी ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स का अगर आपको पता हो तो आप एक मैट्रिक्स आसानी से बना सकते हैं। ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स में हम पहले एम बाई एन रखते हैं। यहाँ एम से मुराद नंबर ऑफ रोज़ और एन से मुराद नंबर ऑफ कॉलम है। यानी कि अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स है जिसकी का तीन कतारें यानी तीन रोज़ हैं और तीन कॉलम हैं, तो आप इसका ऑर्डर कैसे लिखेंगे, order of matrix M three by three. या अगर कोई आपके पास मैट्रिक्स है जिसकी तीन कतारें हैं लेकिन दो कॉलम हैं, तो जब आप इसका ऑर्डर लिखेंगे तो आप लिखेंगे order of matrix M by N, यानी कि तीन, थ्री बाई टू। यानी कि अब देखने वाले को ये पता चल जाएगा इस मैट्रिक्स के जो हैं वो तीन कतारें हैं और दो कॉलम हैं।